बहत्तर घंटे से ज्यादा कसम में बीत चुका है लेकिन बहराईच के डीम साहब का बाल भी बाकर नहीं हुआ अभी तक अभायसन के खिलाफ कोई कारवाई नहीं की गई डीम साहब की डर्थ से अब तक होंगार्ड्स का मेडिकल तक नहीं कराया गया पूरा जिला प्रशासन जुटा हुआ है जिया पूरा जिला प्रशासन जुटा है मामले को रफा दफा करने में अब ऐसे में सवाल है कि अभायसन को ये अभायदान क्यों टीम साहब की गुंटई से थर थर काप रहा है पूरा बहराईच किसी की क्या मजाद जो टीम साहब के खिलाप जाएं खिलाप जाने का खयाल भर भी उधरी चमरी और तूटी उंगलियों की याद दिला जाता है अब इसे दियम साहब का कौफ ही तो कहेंगे कि तीन दिन से तूटी उंगली और उधिरी चमडी लेकर हों गार्णों को अस्पतालों का चक्कर लगाना पड़ रहा है लेकिन उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं उनके जखमों पर मरहम लगाने वाला कोई नहीं मेडिकल के लिए अस्पताल की चौखट पर डटे हैं लेकिन डियम साहब के डर से मेडिकल तक नहीं हो पा रहा डियम साहब ने अपनी पूरी ताकत चौपती है ताकि किसी तरह मामले को रफा दपा कर दिया जाए पूरा महकमा लगा है जीजान से जुटा है लगता है जुगार के माहिर खिलाडी अभैसिंग ने ठान लिया है कि किसी भी कीमत पर मेडिकल होने ही नहीं देंगे होमगार्डों को निप्टाने के लिए कूप पोन घंधना रहा है अभैसिंग ऐसे में सवाल है कि सुबे के चौप चौराहों की सुरक्षा करने वाले होमगार्डों की कौन सुनेगा होमगार्ड एक जुट है अभैसिंग पर कारवाई करने की मांग हो रही है धर्णा प्रदर्शन की कमिशनर तक से बात थी लेकिन अभैसिंग का अब तक बाल भी बांका नहीं हुआ है ऐसे में बड़ा सवाल है कि आखिर बहराईच के डियम अभैसिंग को अभैदान क्यों बहतर घंटों से जादा गुजर जाने के बाद थी अब तक कारवाई क्यों नहीं खाल उधिडने वाले डियम पर कब होगी कारवाई विरो एर्पोर्ट समाचार प्लस और सब भी खास में मेरे साथ जुड़े वें आसिम वकर समाजवधी पार्टिस हैं आसिम भाई अबडेट के तौर पर पहले यह बता दीजिए कि इस पूरे मामले में अबडेट आपके पास क्या है कोई कारवाई होगी होने जा रही है कोई बात्चीत हो रही है कोई खवर सर लेकिए फिलाल तो मेरे पास कोई नई अपडेट नहीं है जो मैं आप से शेर करूँ दूसरी बात यह दुखत घटना है डियम को ऐसा नहीं होना चाहिए मैं मदम्मत करता हूँ आपके चैनल पर तीसरी बार होम गार्ड भी हमारे उत्तर प्रदेश की सुरच्छा का एक अहम हिस्सा है और आप से गुदारिश करना चाहता हूँ कि हमारे प्रदेश में जो होम गार्ड मंत्री है आपको मैं समझता हूँ के उनकी बाइट लेना चाहिए थी उनसे इस बारे में बात करना चाहिए थी वह आपको जदा बेतर बता पाते कि आगे क्या होना है और यह क्यों हुआ है अच्छा मेरे पास जैसे कोई अपडेट आईगी मैं एस सुन एस पासबल जित्री जल्दी हो चाहिए किसी तरह की कोई हल चल नहीं कोई बात्चित नहीं को रही बहतर घंटे सर बड़ा टाइम बीद गया और अब स्ट्राइक अगर हो गई तो फिर क्या वो जाने की तैयरी में भी असल में है कि सर मैं आप से क्या चही था है हमारे प्रदेश में पारे बात करना चीए थी ऐसे बाटमा चीए थी उनका पंच लेना चीए था उनके विभाग कामामेला है और समार्च वाभी पार्टी आपके अब में नहीं है यह मानूं अभी फिल आट है पिनDas आभ मेरे उपर प्रवक्ता से बात कर रहा हूं ना दो चार बॉधिक लेवल पर ठीक ठाके उनसे उनसे बात कर रहा हूं मैं तो मैं मानू आपके पास कोई जानकारी नहीं है कर रहा है तो मेरी पूरी आजाने पीजे अगर आप मिजाई लेकर हमले के मूड में हैं तो मेरी बात आप समझ नहीं पाएंगे थोड़ा ठंडा करिए दिमाग को एक बलास पानी तो फिर मेरी बात को फिर तो काम हो गया सर आप ही के हिसाब से सारी चीजे चल जाएंगे तो बहुत कुछ और चीजे बदल जाएंगे मुम्किन नहीं है मुम्किन नहीं है हमारे आपके दुमों के दिमाग अलाइदा अलाइदा है वह भी निपाएंगा सारी अभी ठीक है सारी यह आपकी टेफिनेशन हो सकती आसिम भाई लेकिन चीज़े जब न्यू चैनल को सला दे पहले अपनी पालिटी को अपने हिसाब से चलाएं एक तरफ अंचु जी लेकिन बहुतर घंटे बात कोई कारवाई नहीं हो रही है और यह कहा जा रहा है कि होमकार्ड मंत्री साहब बात कर लिजिए तो यह माना जाए कि संजीदा है इस मामले को लेकिए कितनी शर्मनाक इस्तिती है घंश्याम जी कि 72 घंटे हो गए है लखनव से 100 किलोमेटर दूर की घंटना है और दो दिन से लगातार सारे समाचार पत्रों में छप रहा है लेक्ट्रानिक मीडिया में भी दिखाया जा रहा है अभी तक इस पे कोई भी एक्षन नहीं आए चल सब्सक्राइब तो उनके अंतरगत आता है उसी पर एक्षन करके दिखा देते क्या सिर्फ विकास पर ही चुनाओ लडेंगे पूरा प्रदेश चौपट हुआ जा रहा है को पूरी तरह जो लोगों ने दवडा दवडा के पीटा उस महिला को कितनी दुखत बाद है आसिम स कर देना काफी है वो भी ऐसे मौकी में जब वाकई अलामिंग कारियों पर सक्षे काम हो जाएगा जहां तक सवाल है होंगाट के पिटने का तो हर जिला दिकारी की एक अपनी बिवस्था होती है यदि होंगाट से कोई गलतिया हुई है तो उसको वो सरकारी और अपने विस करते वो समाज का प्रथम सुरच्चा की द्रश्ट से देखा जाए तो प्रथम प्रहरी है और कारवाई ना होना जिला धिकारी के ऊपर यह तो अब असीम साहब ही अभी कुछ बता देंगे नेता जी से सलाह मजबिरा करके ही कुछ हो सकता है रामिश्वर पांडे जी सर क्या मजबूरी समझ में आती है आपको इतना बड़ा समय बीद गया इतनी बड़ी घटना लेकिन किसी तरह की कोई कारवाई नहीं यहां पे भी क्या इतनी बड़ी मजबूरी है जो अतिक आहमत के लेवल में हम देख पा रहे हैं यहां तो अधिकारी एक पढ़ा लिखा आदमी तो है जीला का प्रसासनिक अधिकारी होता है और सब का संदच्चक भी माना जाता है अपने ही यहां के होम गार्ड को जिस तरह किसी भी सब है आदमी का किसी ब्यक्ति के पर हाथ उखाना हमेशा निंदनी होता है सामाजिक दिश्च से मैतिक दिश्च से कानूनी दिश्च से अगर कानून का ही रखवाला कानून अपने हाथ में लेता है तो यह कानूनी दिश्च से गलत है तीसरा चुनाओ का दोर चला है और होम गार्ड यह सरकार भी जानती है और वकार साब भी जानते हैं कि जिला दिकारी हो सकता है चुना लेकिन होंगाड की संख्या उत्तर प्रदेश में मामूली नहीं है और जिन होंगाडों के लिए तमाम तरह की कोई से ही सरकार ने की है ताकि उनका समर्थन भी सरकार को मिले तो चुनावी नजरिये से भी रड़नितिक डंग से सरकार के खिलाफ यह बात जा रही है इन तीनों इस चितियों में मुखमंत्री पर कोई दबाव इस तरह कर रही है फैसला कर सकते हैं अब नहीं किया तो मैं नहीं मानता कोई बहतर घंटे में नहीं हुआ है तो नहीं होगा मुझे लगता है कि मुखमंत्री अखलेश यादो जी एक संबेदंसील आदमी है जरूर इस पर कोई फैसला करेंगे कोई कारवा तो फजीहत होने का इंतजार क्यों सर यह भी तो फजीहत हो जाए इस सरकार में कुछ अगर उचित फैसले भी हुए है तो बड़ी फजीहत के कुछ फैसले हुए हैं लेकिन फजीहत होने के बाद यह फैसला हो तो भी नुकसान होता है मैरा अगर यह है कि फजीहत होने के बाद हो होंगार्डो की नाराजगी प्रदेश अस्तर पर बढ़ जाए अभी पूरा जिला अंदुलित प्रदेश अस्तर पर नाराजगी अगर किसी आदमी ने हाथ उठाया है किसी पर तो भारती कानून की धाराओं के ताद उसके खिलाब फायार होती है और मैं तो अदालते तक ऐसे मामरों में श्यों मोटो एकसल ले लेती हैं अगर अगबारों में छपा हो तो यह उदारण कम है तो इस पर तो यह फायार होनी ही चाहिए ना पीटा जो बेक्ति पिटा गया है वो घूम रहा है टीवी चलो पर उसके चेहरे दिखाई पढ़ रहे हैं उसने लिख के दे दिया है चीफ सेक्रेटी क्या करना है यह खाली मुखमंत्री का सवाल नहीं है लगी मुखमंत्री बाद में पायदे चीफस प्सक्रेटरी निक्या किया हुं प्रसाइश्त फजियत के इंतिजार में रहती है कि सरकार, जब फजियत हो जाये, रोड पर बवाल हो जाये, लोग ग수से में आ जाये, फिर फैसला लिया जाये, आप भी जानते हैं सर देड से मिलने माला नियाए ब-याए हो जाता है, इस बात का इंतिजार क्यों ततकाल चीजे क्यों नहीं सोट आउट की जाती लेकिन सरकार तो सरकार अपनी तरह से चलती है सरकार अपनी तरीके से चलती है मैं आपको वचन देता हूँ माने मुपंती जी बहुत समयधन शीन है और इसमें कोई न कोई एक मुनासी पैसला जरूर आएगा सर कल भी आपी की पार्टी से प्रवक्ता थे मुपंध शाहिस उन्होंने भी वचन दिया हूँ कर ले मैंने टाइम नहीं दिया लेकिन मुझे यकीन है अपने मुकंतरी पर और मेरे जैसे नाजाने कितने करों करता हैं जिदको यकीन है अपने मुकंतरी पर कि एक मुनासीव और जैसला जरूर आएगा थोड़ा सा सब्रकर लीड़ी सर कारकरता इसी प्रदेश का नागरिक भी है मैंने इसलिए अपनी बात की कारकरता की बात की कि बीजेपी की जो लोग है अगर हम सोना बनके आजाएंगे तब भी वह हमको पीतल कहेंगे कांग्रेस वाले भी इसी तरह की बात करें जिए बीजेपी की लोग थोड़ी है जिनकी चंप पूड़ी है बीजेपी की लोग थोड़ी है और उस पे आप हमारी पार्टी पे दोस्ते रहें करें बड़े बाई कांग्रेस चोटे बाई कांग्रेस पर कहां से आप बोल रहे हैं आपका मुखमंत्री खुद फुरच्चित नहीं बिगत महीने खुले मंच से माई कुछ से हाँ से चीन लिया जा रहा है प्रदे इतने बड़े विसाल का है प्रदेश के प्रदान मंत्री जी ने अपने मुह से कह दिया कि मुझे हिंदुस्तान में बहुत डल लगता है मेरी हत्या हो जाएगी तो मुझे लगता है कि अब अमदा लगा लिए देश का प्रदान मंत्री फुरच्ष्ट्री के बाले में आसिम साथ बताएगी तो कि प्रदान मंत्री देश वे बन गया है कुछ जो नफबंदी के बाद पैता हो जो रहे हो रहे है प्रदान मंत्री देश रहो है अरे प्रदान मंत्री फुरच्ष्ट्री के साथ है आचए मरापनि को सर्दान पढ़े की अच्ठ का ले बनाने का ठेचा दे जिया है अंचू जी अंचू जी पोले सिंग साहब भुए अंचू जी अंचू जी अंचू जी हर जगे पॉलिटिकल स्कॉरिंग मत करू долларов सब्सक्राइब कुछ दूजरी बात करता है आप क्या करेंगे प्रधान मंत्री प्रधान माँ पहले आप पहले आप ये तल हैं या कर्व होना चाहिए आप्छी कि आधि अच्छी अटूजी अच्छी अच्छी अच्छब मुद्दा प्रद्धान मंत्री नहीं है सर मुद्दय को समझे लिजिये बाइन फॉट करके मिसमत्री बहुतिन हैं सर मुद्दा वह नहीं है अन्चु जी यहांगार्ड पुट गएंस सर मानूंम समझी धना हैं कि नहीं हैं सिर्फ पॉलिटिक स्कोरिंग हमेशा है हमारे साथ रमा कांजी जुड़ रहे हैं जो होंगार्ट के प्रभारी ये मीडिया प्रभारी रमा कांजी स्वागत आपका सर क्या अपडेट मिल रही है कोई कारवाई हो रही है कोई अशुरेंस आपको मिल रहा है वोई कारवाई नहीं हो रही है ना हमारा मुकदमा लिखा जा रहा है जो पीडि पाज होंगाट तोड़ा दोड़ा करके पीटे गए हैं ना उनका मुकदमा लिखा जा रहा है ना उनका दोई का मोहिया कोई कराया जा रहा है ना दाक्षी कराया जा रही है और उल्टे कल साम क 25 लोगों के खिलाब मुकदमा लिखा दिया गया है कल हमारी बात नहीं हमारे मंदल कमांडन साफ यहां है कल से आये हैं और जिला कमांडन को भी पहले जिला कमांडन को बुलाया फिर उसके बात जो है दियाद को त्वाली के इसपटर साफ को बुलाया उनके जो है हम रात थे और इसोजी के परभारी भी थी वहां पर एक अठा हुए पहले उसके बात जो है मोबाइल सुच कर रहा है सबका उसके बात जिला कमांडन से डियाम साहब ने पाचलों को बरखा इनों ने उसके बात जिला कमांडन महोडए के पेड में जंडा घुचेते हैं पीछे को दोलाते हैं पीछे खाच दे हुए आप सब गाली देते हुए जिलात समानन को डियम सहाब अभई ने चंदा गजिचो गाली का परियोग किया उन्होंने और गाली मंगवाली उनसे कहा गाली सरकारी हो दे दीजिए और 24 घंटे के अंदर सरकारी आवाद खाली कर दीजिए इसके बाद जो है हम लोगों को स हाने के लिए कोत्वाल सहाब ने कहा कि मैं जियम सहाब के खिलाफ कारवाई नहीं कर जब भग जाओ नाम बताइए नाम बताइए कोत्वाल सहाब का नाम को जानकारी नहीं से फिर सालिक राम बर्मा एस्पी सहाब के बंगले पे हम लोग मिलने के एस्पी सहाब से एक घंट दंगले पर हम लोग खड़े रहें मिलने के लिए वो उचित नहीं समझे कि हम लोग की दर्द पीड़ा हो समझे हमारी बात को सुने हो फिर एक घंता के बाद हम लोग वहां इंतिजार किये नहीं मिले फिर हम लोग हास्पिटल गे जी लाज के लिए अच्छा और उनका मेटक कीकि मेरे एक कुरिसी ठोड़ दी सेमयस सहब को गलाया सियमस साहब ने इम साहाब का फोन हा तो इँमन साहब के बाद की ना इनका उपघार करिए ना इनका इदागिटरी करिए तो सेमयस साहब कहते है कि कपकान सहाब सहाब नखाला या अपनी एस्पी से तो उ eightboard忍 मिले न करके दीजम मैं डाक्ति नहीं करूंगा तो उन्होंने कहां मैं लिकर करके नहीं दूंगा एक दीयम का मामला है फोन आया हमारे उपर दबाओ है ना लिके दूँगा ना इलाच करूंगा रमा कांची आप मेरे साथ फोन लाइन पे रहेगा आपके क्या वास लोट रहा हूं हम कार की बात तो चली बात की बात में भूमिका निभाएगी लेकिन जो आपका सिस्टम इनिचे स्ट्रक्चर यह तो बड़ा अजीब सा है सर अब इस पर क्या कहेंगे आसिम भाई सर गंबीरं मुद्दा है और मैं समझता हूं जो काम कोई निकर पाया वो काम आपके समानिक चैनल ने कर दिया और और मैं तो आप समझता हूं कि आप राश्ट्य चैनल है पूरे देश में जहां जहाँ चैनल लेकर जाता है वहां वहां इकी आवाज पहुँच पर és और आप आपको जानकारी से पर मुझसे जानकारी आप की खाली है जहां आप कोशाना चाहरे थे महां पहुंच गया है सर्व हमारी कोशिश के अनायकर सर्थ आपसेंबखार संजीदी के साथ रेशाते में जरूर काहई करेंगे और बेहतर काहई करेंगे और आपका एफट क्या है सर्थ आपने खुद सुन लिया ना कि अवे सिंगे बात नहीं रह गई यहां पर तो कोई मुकद्मा लिखने को तयार नहीं इस इस तो अजब इस्तित ही ना कुछ सुनने को तयार ना इलाज करने को तयार अब जाएंगे कहा होँगाड्स वहां वहां कहते के अलावा बस पांग्रेश और फकर तक क्वार करता है कि वह к fkt हगर हैक्सकित दोग तकको नहीं गया है वह वहां जिरासी स्पिताल स्फित क्यूं कि क्यों नहीं गया है और वहां यह जो आला अधिकारी है इस तरह की जात्ति कर रहे हैं एक इतने बड़े समुधायक इखला तो बिपक्षी पाइटी क्या कर रहे हैं वहां रमाकान जी क्या दूसरे पॉलिटिकल लोग आपसे मिले हैं क्या बीजेपी बीएसपी कोई मिला आपसे आके और जो हाथ पिचल की बात थोड़ी बात थूड़ गई थी जो है बताना चाहता हूं जब हम चैमा सहाब से ड़े की अगर आप लिक्टर के दीजे इलाज नहीं कर रहे हैं आप दाप्री नहीं कर रहे हैं तो चैमा सहाब ने एक ट्रक पेसी मंगवाली तकाल दियम सहाब ने अबेद दिया हम लोगों के लिए हम लोग को वहां से भागना पड़ा हम 15 लोग थे हैं ठीक है ठीक है अंचु जी यह सारी यह जारा दर्द यह और सर्मनाग बात है सभी सभी पार्टियों के लिए जो लंबे-लंबे बयान दे रही है मैं वाकार साब्स काऊंगा कि सपा के इसके खिलाप आंदोलंग करना है अंचु भाई यह तीवी डिबेट के लिए सारा दर्द नहीं देखे घंचयाम जी कांग्रेस पार्टी इसकी निंदा करती है जो होमगाड के साथ यह दुखत घटना हुई है उसकी निंदा करती है और सर्कार के दोरा अगर कोई भी जल् अगर देखे शरा के सार। भरती जंता पार्टी फॉमगाट के परिवार के साथ है और यह जो गैर कार्णूनिक कार्वाई जिला धिकारी ने किया है इसको सीम को ततकाल फैसला लेना चाहिए रही बात भारती जनता पार्टी के कारकरताओं से या पदा धिकारियों से तो चुकि ये सरकारी कार रहे है भारती जनता पार्टी कार्वाई करनी चाहिए आप नहीं उत्रेंगे सरकोपे भारती जनता पार्टी आप नहीं उत्रेंगे साथ टीवी डिबेट्स में साथ मत होए ना आप मिलते क्यों नहीं जाके सरकारी करमचारियें आप नहीं जाएंगे मिलने के लिए सीम कारवाई करें वो तो करें न करें उन पर सवाल है यह आप क्यों नहीं उठ्टें सर कोई और हिंदु किस्टिंग का मुद्धा हो तो हवाजा दे है भी इस सड़क में हमारी पार्टी के लोग संसकारिक कार करता होंगार से मिले होंगे अब यह मंदिर की बात कोई कर दे डेढ़ नमाज के लिए ब्रेक दे दिया था कॉंग्रेस ने आप में ववाल हो गया था सर यह मुद्धे भी तो समझे ना सिर्फ मत कोसिए कोसने से काम नहीं चलेगा भोले सिंग साब अब जाएंगे आपके में कोई अक्शन जरूर होगा और होमकार्स कि सुनी जाएगी इसे उम्मिद के साथ पर गुल्टर में आज के लिए बस अतना ही नमस्कार